ये दुनिया जो एक सु पंचानबे देशों में बटी हुई है इस पर करीब साड़े साथ सो करोड लोग रहते हैं जिनका रंग, रूप, डील डॉल और रहन सहन एकदम अलग है ये 6,900 से जादा भाशाएं बोलते हैं लेकिन दूर से देखिए सब इनसान लगते हैं इतनी सारी भाशाओं के बीज भी इन सब को एक भाशा तो जरूर आती है वो है प्रेम की भाशा दीमी पढ़ती इस भाशा के बीद स्वागत है आज सभी का सारा जहां में मैं हूँ पृती, शुरुवात सुर्खियों के साथ यरुसलेम को इसराइल की राजधानी के रूप में मानिता देने के अमेरिकी फैसले की चोतर फानिंदा सयक्त राश्ट्र सहित सभी बड़ी शक्तियों ने जताई चिंता, दुनिया भर में विरोध प्रतशन यमन में पूर्व राश्पती साले की हत्ता के बाद शान्ती के बची उमीद भी खत्म, हूधी और साले समर्थकों के बीच जड़ पे आम जनिता का बुरहा प्योंग्यांग विंटर ओलम्पिक से रूस बाहर, सूची ओलम्पिक डोपिंग मामले में रूसी खेल मंत्रा ले और रूसी ओलम्पिक संकी साथगाट का खुलासा और जिन्होंने दिखाई बोलने की हिम्मद, उन्हें मिला विशेश सम्मान, टाइम्स मैजजीन की परसन अब दे येर बनी वो महिलाएं जिन्होंने यौन शोशन के खिलाफ उठाई आवास अमेरिका ने येरुसिलम को अपचारिक रूप से इसराईल की राजधानी मान लिया, इस ऐलान के बाद दशकों से चले आ रहे फिलिस्तीन इसराईल विवाद में नया मोड आ गया है अमेरिका के किस कारवाई का उसके मित्र देशों ने भी विरोध किया है अब आशंका है कि मिडल इस जैसे पहले से ही अशानक्षित्र में शांती के प्रयासों को गेहरा धक्का लग सकता है अब आशंका लग सकता है अब आशंका लग सकता है उर आशंका है जलाना जलाव झाल ओरा सुराड झाल समिल अदिय का बिला, भ Eck exam, जलाना ले पुरावी जलावारा झुजा, भा वै झालाउ। आपदेना झाय झालावा, झालावा, पालावान 시स wilt झालावि झालावा, झालावनीidas विरोत परदिशनो और निंदा का सिलसला पूरे मध्यपूर मेचल निकला सीजा बकली अनाइए हël श्राव तंकी एल फफदा पुरा अबनाएप वारा कर्त वइडैनो पॉर्यीन घ Lucky बनाइस फखरा अमरिकी एला binary वार्स एला कोड़ लूर्स ऋर्ष फ्व्रमाव तर्ड एला कोड़िया वड्राविया य्डला हां उर्णा श्रोसिशनो productive unit अमेरिका के मित्रदेशों सेंक्तर राष्टर और पोप फ्रांसिस ने भी राष्पती ट्रॉम के इस कदम पर चिंटा जटाई है झाल प्रांसिन चुल के प्रांसिट राष्पती याष्पती यारा जिस्टार राष्पती यारा है अजय फसे हुडनी की जडिस्टाफ जए अपाइटे सत्ताफ लगे चेजिए एफ जावनें जोवेशनी एंगेशनी संदेटे छोडिक पूले जाजब साथ जडवे जाज़ेदाब जडिस्टानी जड़ीजिए हे जाने जडशने कीज़ जडिए जड़, जड़ेशनी जडि इस फैसे पर कोई खुश था तो वो थे इसरेल के प्रधान मंतरी बेंजमिन नेतनियाहू जिन्होंने अमेर की राष्ट्रपती का धन्यवाद दिया और दूसरे देशों से शांती प्रक्रिया में सहियोग की अपील की अमेरिका के फैसले के बाद जो शेहरों की सलकों और गलियों में तिखा वो आपके सामने है इसे हम शांती की नई शुरुवात का नाम तो नहीं दे सकते ग्योरो रिपोर्ट राजी सभा टीवी राष्पती ट्रॉम्प भले ही दुनिया का समीकरण हिला रहे हो लेकिन उनके देश में उनकी मुसिबते बढ़ती नजर आ रही है 2016 के राष्पती चुनाओं में रूस के दखल का मामला लगातार संगीन होता जा रहा है आरोप है कि रूस ने डॉनल्ड ट्रॉम्प के पक्ष में महौल बनाने की कोशिश की और ट्रॉम्प को इसकी जानकारी थी जानकारों का मानना है कि इस मामले में ट्रॉम्प पर महाभ्योग भी लग सकता है खेर वो तो दूर की बात होगी लेकिन ट्रॉम्प के एक पूर्व सहयोगी जनरल माइकल फ्लिन के एक बालिया बयान ने उनकी मुसीबत बढ़ा दी है अमेरिकी राष्टपती डॉनल्ड ट्रॉम्प के पूर्व राष्ट्रिय सुरक्षा सलाहकार माइकल फिल ने अपने पूर्व बॉस की मुश्किले बढ़ा दी है उन्होंने ये मान लिया है कि पिछले साल अमेरिकी राष्टपती चुनाव के दौरान वो रूसी अधिकारियों से संपर्थ में थे और इस मामले में उन्होंने एफबियाई से जूट बोला FBI पिछले अमेरिकी राष्टपती चुनाव में रूसी दखल की जाच कर रही है। जानकारों का कहना है कि माइकल फिल्न के हालिया बयान से इस प्रकरण में चांप या उनके परिजनों के फसने की संभावना बढ़ गई है। फिल्न had many potential crimes to be charged with and he was only charged with lying to the FBI on two occasions and therefore I would say it's definitely a sweet deal. That means he's got something that could either affect Jared Kushner or the President or maybe Donald Trump Jr. and so you know this should be very worrisome for the President. पूर्व सैनिक जेरल फिल्ने माना कि उनका रूसी राजदू से समवाद हुआ था। उन्होंने कहा कि वे चल रही जाच में सहीोग करेंगे। माना जा रहा है कि फिल्ने और जानकारियां दी तो राश्टपती Trump के लिए अपना बचाफ करना मुश्किल हो जाएगा। You have two-thirds of the country is not happy with them and one-third of the country will support them no matter what. So, and I think people, if they try to discuss it, they get into arguments because one side calls the other side fake news and vice versa. And so, and so there's alternative realities if you will. फिल्न के इकबालिया बयान के बाद, Trump ने कहा कि उनके पूर्वराश्ट्रिय सुरक्षा सलाहकार को अनुची धंग से फसाया जा रहा है. Well, I feel badly for General Flynn. I feel very badly. He's led a very strong life and I feel very badly, John. I will say this, Hillary Clinton lied many times to the FBI, nothing happened to her. Flynn lied and they destroyed his life. I think it's a shame. फिल्न के इकबालिया बयान के बाद, अमेरिका में जारी जांच में नए कोन उभर सकते हैं. अभी योजकों ने जानकारी दी है, उससे लगता है कि जांच की आज, Trump प्रशासन के कई प्रमुक अधिकारियों तक पहुंच सकती है. अखिर कार, इस मामले में आखिरोंगे अना ही. आखिरकार इस मामले में ट्रम्प फसेंगे या नहीं इस बारे में अभी साफ तोर पर कुछ कहना मुश्किल है लेकिन फिल्म के बयान के बाद ऐसे संकेत हैं कि घेरा अमेरिकी राश्पती के करीब पहुँच रहा है प्यूरो रिपोर्ट राज्य सफाटी और सारा जहां में अभी रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए और ब्रेक के बाद देखिए जहां के कुछ खुशनुमा रंग दुनिया रंग बिरंगी में भानु अथाया अकादमी एवोर्ड अपने नाम करने वाली पहली भारतिय महिला सिने उद्यों की इस सफलतम ड्रेस डिजाइनर ने किये हैं करीब 130 फिल्मों के कॉस्ट्यूम तयार 1956 में फिल्म CID से करियर का आगास किया और 1982 में रिचर्ड एटनबरो की गांधी के लिए जीता ओसकर 1991 में फिल्म लेकिन और सन 2002 में लगान के लिए मिला राश्ट्रिय पुरसकार और अब रुख यमन का जहांकि पूर्व शाहसक और राश्पती अले अब्दुल्ला साले ने कहा था कि यमन पर राजगरने का मतलब है कि सापों के सिर पर नाचना 2011 में लगा कि साले ने सापों से ये रिष्टा तोड लिया लेकिन इसे सत्ता का लालच ही कहेंगे कि उन्होंने सापों से खेलना नहीं छोड़ा साप यमन को डस दे गए और आखिर एक साप ने उन्हें भी मार दिया अब हाल ये है कि यमन में शांती की रही सही उमीद भी जाती दिख रही है शांती के इस बायान के बाद यमन में लड़ाई और बढ़ जाती है और दो दिन बाद ये फुटिज सामने आती है अली अब्दल्ला साले का गतल हो चुपा होता है अब्दल्मलक अल्हूदी का ये बयान काफी हद तक यमन में चल रहे खूनी संखर्ष की राजनीती को समझा सकता है जिसमें घरीलू संखर्ष में परस्पर विरोधी पार्टियों का धार्मिक मानेताओं के आधार पर साथ देकर विदेशी शक्तियों ने एक दूसरे से अपने अपने हिसाब किताब पूरे किये यमन में वर्तमान संखर्ष की शुरुवाद 2011 में एरब स्प्रिंग बदलाव के दोरान हुई जब तदकालिन राश्रपती और तानाशाह अली अब्दल्ला साले ने सत्ता की कमान निर्वाचित अब्द रबु मंसौर खादी को दी लेकिन खादी को अलकाइदा के आतंकवात और फ्रष्ठाचा जैसी समस्याओं का सामना करना पड़ा सेना के कई बड़े अधिकारी अभी साले के समर्थन में थे इसका नतीजा हुदी मूव्मेंट के रूप में नजर आया जो यमन के अल्प संख्यक शिया समूर की अगवाई में हुआ इसे बहु संख्यक सुन्नी समूर का भी समर्थन मिला जन्वरी 2015 में हुदी ने राजधानी साना को कबजे में ले लिया और हादी को नजर बंद बना लिया मार्च 2015 में हादी देश छोड़ कर चले गए और सालेह ने फिर से यमन पर अधिकार जमाना शुरू कर दिया शिया बाहुली हुदी समू को इरान का समर्थक हासल था जो की अरब जैसे सुन्नी देश और अमेरिका के लिए खत्रे की बात थी इसलिए ये देश हादी के समर्थन में उत्रे अमेरिका ब्रिटन और फ्रांस ने खूफिया जानकारियां दी और साओधी अरब ने सैने कारवाई की और हुदी सेना को आदेन तक रोग दिया हादी तब से आदेन से शाषन चला रहे थे और सना पर हुदी का कबजा था लेकिन अपने 40 साल के राजनेतिक सफर में कई बार पाला बदलने वाले अली अब्दुल साले ने एक बार फिर साओधी अरब का दामन थामना चाहा उनकी हत्या कर दी गई अब सबसे बड़ा सवाल ये है कि साले की समर्थक से ना किस के लिए लड़ेगी फिलहाल कभी साले के प्रतिद्वन्दी अब्द रब्ब मंसौर हादी ने उन्हें शद धांजली दे कर अपनी और करने की कोशिश तो जरूर की है वखलाल यूमेन अलमादिया फी अंतफाद सन्हा वफील मकद्दमह मनहुमर रईस साबक अले अब्दल्ला सालह वखलाल मनकदा नख्बह मन अब्दार अलकुवात अलमसल्छा यूमन की राजनीती पर करीब 40 सालों तक 6 साले के गतल के बाद देश में अनिश्यतता और बढ़ गई है आठ सालों से चल रहे इस युद में करीब साड़े 8000 से ज्यादा लोग मारे जा चुके है आधी से अधिक जनता गरीबी की रेखा से नीचे रह रही है रात में चिकितसा, सफाई और शिक्षा जैसे सुविधाओं पर गहरा असर पड़ा है अरब स्प्रिंग ने यहाँ जो करांती लाए वो कभी फलफूल ना सकी हाँ उसमें काटे जरूर लग गए हैं जो यमनवासियों को हर दिन चुटते हैं और अब उलम्पिक से जुड़े एक एहम खबर के प्योंग्चैंग में होने वाले विंटर ओलम्पिक में भाग लेने से प्रतिबंद लगा दिया हाला के निर्दोश खिलाडी रूसी जंडे के तले नहीं लेकिन रूसी खिलाडी के तौर पर हिस्सा ले सकेंगे सोची विंटर ओलम्पिक्स 2014 की शुरुआ सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था लेकिन जब रिंग खुलने की बारी आती है तो तकनीकी कारणों से पांचवा रिंग नहीं खुलता गड़बड़ी की ये तो शुरुवात भर थी सोची गेम्स में रूस 13 स्वान पदक जीतता है लेकिन डोपिंग के चलते 4 स्वान पदक छीन लिये जाते हैं और देश पदक तालिका में पहले नंबर से खिसक कर चौथे स्थान पर आ जाता है साल खत्म होते होते एक जर्मन डॉक्यमेंटरी रिलीज होती है नाम था टॉप सीक्रेट डोपिंग हाउ रश्या मेक्स इस विनर्स इस डॉक्यमेंटरी में कई खिलाडी और अधिकारी कैमरे के सामने जुर्म कुबूल करते पकड़े जाते हैं और ये भी खुलासा होता है कि कैसे रूस ने अपने खिलाडियों को डोपिंग टेस्ट से पास कराया अंतराश्य ओलंपिक कमेटी इस डॉक्यमेंटरी में दी गई जानकारे की पुष्टी करती है रूस की डोपिंग एजनसी को रद कर इसकी जिम्मेदारी बिटन की एजनसी को दे दी जाती है लेकिन रूस के खिलाफ कोई कारवाइड नहीं होती उसे रियो ओलंपिक में हिस्सा लेने की इजासत मिल जाती है असली धका तो तब लगता है जब मॉस्को के एंटी डोपिंग लैप के पूर्व डारेक्टर ग्रेगरी रेट चेनकॉफ अमेरिका मीडिया को बताते हैं कि एक साजिश के तहट खिलाडियों के दूशित यूरन सैंपल्स को साफ यूरन सैंपल्स में बदला गया इसमें सोची में मेडल पाने वाले 15 खिलाडी भी शामिल थे और ये सब लैप की दिवार में एक छेत के जरिये किया गया इस पूरी साजिश में रूस की खूफिया एजेंसी भी शामिल थी इस खुलासे के बाद तथीश की जिम्मेदारी कनेडियन वकील रिचर्ड मेकलेरन को दी गई मेकलेरन की रिपोर्ट में दावा किया गया कि रूस की एंटी डोपिंग एजेंसी और खूफिया एजेंसीयों के भी 60 गाट थी और कई खुलाडियों को इसका फाइदा पहुचा आयोसी ने भी मेकलेरन की रिपोर्ट पर कोई आपती नहीं जाताई और रूस को दोशी ठहराया रूसी खिलाडियों को प्रतिबंधित दवाइदा रूसी खिलाडियों को प्रतिबंधित दवाइदा देने का काम आज से नहीं बलकि तब से है जब सोवियत संग दुन्या पर अपना दबदबा बनाने के लिए किसी भी हद तक जा सकता था खेल भी तबदबा बनाने का सांके तिक तरीका था तुर्भागे से दुन्या बतली लेकिन रूसी खिलाडियों को प्रतिबंधित दवाइदा दे जाने का काम जारी रहा कोच और अधिकारी सभी खिलाडियों को दवाइआ देने के लिए दबाव डालते और इसे समानने बताते ये दवाइआ किसी भी मेडिकल शॉप पर आसानी से उपलगत थी कई बार खिलाडियों को तो पता भी नहीं होता था कि छोटी मोटी परिशानियों के लिए जो दवाइआ उन्हें दी जा रही है दर असल वो बैंड एनरजी बूस्टर्स है मारिया शारापोवा के इस बाइन के बाद उनके करियर को धक्का लगा कईयों ने उनके आलोचना की लेकिन उनके फैंस खेल के प्रती उनके निष्ठा और उनकी सच्चाई को लेकर कायल भी हुए हालाकि रूस पर बैंड लगने के बाद राष्टपती पुतिन ने इसे अलग ही राजने तेक रंग देने की कोशिश की खेल मानव की ताकट से ज़्यादा उसकी एक्छाशक्ती, उसके संगर्श, उसकी आशाओं और उसकी कोशिशों का प्रतीक होता है इसमें जीत और हार के अलावा अक्सर जो दूसरे परिणाम निकलते हैं वो हैं दोस्ती, भाईचारा और सहभागिता इसे राजनीती या रासाइनिक पदार्थों से तूशित ना किया जाए तो अच्छा है खेल से ना खेलें, खेल को खेल ही रहने दें तो अच्छा है सच्चाई कहने को एक आसान सा शब्द है, लेकिन इस शब्द का पालन काफी मुश्किल है जिसने ये मुश्किल पार कर ली, उस सचमुच खास होता है इस बार टाइम्स पत्रका ने परसन आफ दे एर उन महलाओं को चुना है जिन्होंने यौन शोशन जैसे सच्चाई को दुनिया के सामने बे जुजख रखा पत्रका ने इन्हें The Silence Breakers का नाम दिया है कि एसी थे इन्हें को एंढ बेस्चाई को टे सकत्वा है य हैं ते र्मानी फ्टे सच्चाई परॉ यहके रखा इना बिता है drinking and that if I drink underage then I was probably lying about being raped too. Don't ever feel ashamed of what happened because it's not your fault, you should not be embarrassed. This year in October, when the famous Hollywood artist Ashley Judd did not get the impression of Harvey Weinstein on Yon Shushan's team, 900 E.g. Sumanao, she opened a car in a newspaper that she sent the name of The female and their mother world to you, the people of the world were haptic into the stories of his body. The woman told me to be a book, she's the two and one of the other, she told me to be a singer of the woman, a girl, a girl, a girl, a woman, a girl, a girl, में काम करनी वाली साधारण महिलाएं, चात्राएं, शिक्षिखाएं, लगभग सभी वर की महिलाएं, और तो और कुछ पुरुष भी शामिल थे. तो जब टाइम्स पत्रिका को इस साल का सबसे प्रभावशाली व्यक्तित्व का चुनाव करना था, तो उसे इन महिलाओं की सच्चाई के आगे सब छोटे दिखे. टाइम्स मागजीन ने अपने कवर पेश पर आशले जूड, गायका टेलर स्विफ्ट, वर कंपनी की पूर्व एंजिनियर सूजन फ्लावर, लॉबिस्ट एडमा एवू, और कृशी कर्मी इजबल पास्कल के अलावा, एक ऐसे इस्तरी की भी तस्वीर छापी है, जिसका चेहरा नहीं दिखाया गया है, टाइम्स मागजीन के कवर पेश पर तराना बर्ग का चेहरा भले ना दिखे, लेकिन हैश्टाइग मीटू की शुरुआत के पीछे, इनका बड़ा हाथ रहा है, 1997 में बर्ग यौन शोशन के एक ऐसे बुरे अनभव से गुजरी, जिसने उनकी दिल और दिमाग पर गहरा असर डाला, करीब दस सालों तक इस घाव को दबाए बर्ग ने जस्ट बी नाम की संस्था खूल यौन शोशल प्रिलित महिलाओं की सहायता करनी शुरू की, बाद में उन्होंने इस आंदोलन को मीटू का नाम दिया, उस वक्त हैश्टाग नहीं था, लेकिन तराना बर्ग की ही शमा थी, जिसने हजारों महिलाओं को सच बूलने का रास्ता दिखाया, टाइम्स मैगजीन के कवर पेश पर बर्ग का नाम नहीं, लेकिन काम तो पूरी तरह चाया है, प्यूर्ल रिपोर्ट, राजे सभा टीवी, तो इस हिम्बत को सलाम करने के बाद, आईए अब देखते हैं दुनिया के कुछ खुबसूरत रंग, दुनिया रंग बिरंगी में. फिल्मी दुनिया के सबसे सम्मानित इंस्टिटूट, अमेरिकन फिल्म इंस्टिटूशन ने इस साल की दस फिल्मों को चुन लिया है, इसमें प्रमुक है, प्रेस की आजादी पर बनी फिल्म दे पोस्ट, दूसरे विश्वयूत पर बनी फिल्म डंकर, सूपर हीरो फिल्म बंडर वोमन, और फैंटेसी फिल्म दे शेव वाटर, एफ़ाई की इस लिस्ट को बड़ी इज़त के साथ देखा जाता है, क्योंकि इसमें उन्ही फिल्मों को शामिल किया जाता है, जिन्होंने सिनमा की दुनिया में सच में कुछ नहीं किया होता है, चुनी फिल्मों के ओस्कर और गोर्डन क्लोग जैसे अवार्ज में नॉमिनेशन के चांसे भी बढ़ जाते हैं, नाइजीरिया में स्नोफॉल नहीं होता, इसलिए विंटर गेम्स का सवाल ही नहीं उठता, लेकिन इन नाइजीरिया ये महिलाओं को इससे फर्क नहीं पड़ता, ये दक्षन कोरिया में होने वाले प्योंग गैंग विंटर उलिम्पिक्स की बॉब स्लेजर रेस में हिस्सा लिने जा रही है, इन्हें हलके में लेने की जुरत मत कीजेगा, इनका नाम है सूपर इगिल, इन नाइजीरिया की किसी भी विंटर उलिम्पिक में पहली हिसेदारी होगी, इससे पहले जमाइका की टीम ने विंटर उलिम्पिक में हिस्सा लेकर सबका दिल जीता था, उनकी इस कोशिश पर एक हिट फिल्म भी बनी थी जिसका नाम था कूल रानिंग, एड शिरॉन, आप शायद उनके हिट सिंगल शेप औव यू से जानते हैं, लेकिन कम ही लोगों को मालूम होगा कि वो बच्चों के स्वास्त, गरीबी और एज जैसी बिमारी को लेकर काफी संबेद अन्शीर है, इसके लिए उन्होंने केवल धन ही नहीं दिया, बल्कि खुब जाकर मिले हैं और उनका दुख भी बाता है, साथ दिसंबर को बिटन के बकिंगम पैलिस में प्रिंस चार्ल्स ने एड शिरॉन को उनके इस योगदान के लिए सम्मानित किया, एड शिरॉन ने इस मौके पर अपने दादा जी को याग किया, बचपन में किस ने प्यागली डखलिंग, थंबलीना और दे लिटल मरमेड जैसी कहानिया नहीं सुनी होंगी, ये कहानिया कभी पुरानी नहीं होती, शायद आपको पता ना हो कि इन कहानियों के लेखत डेन्माक के हैंस ट्रिश्टिन आंडरसन थे, जिनोंने देड़ सौ साल पहले ओडनीस शहर को अपना घर बनाया था, इस अफसर को मनाने के लिए ओडनीस वासियों ने 9000 लाइटों से शहर के मुख्य चौराहे को सजाया, इन लाइटों के जरिये आंडरसन की मूर्ति के अलावा उनके जाने माने चरित्रों को भी जीवन्त किया गया, और इसी के साथ सारा जहां के इस हफ़ते के सफर में फिल हाल इतना ही इजाज़त दीजिए, नमस्कार हुआ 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 ह elbows है